Hello students, welcome back to the channel Dinesh sir live study. आप मेरे साथ सीख रहे हैं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का नया सिलेबस मैथ्स जो 2020 में आया हुआ है और मैथ्स टू के अंदर सिक्स चैप्टर हमारा शुरू था डिफरेंशियल इक्वेशन। आज हम एक्सरसाइज 6.2 स्टार्ट करेंगे। लास्ट लेक्चर में आपने 6.1 देखा था। 6.1 में आपको हर एक डिफरेंशियल जो इक्वेशन था उसकी उसका ऑर्डर और डिग्री फाइंड करना होता था। बड़ा आसान था 6.1। 6.2 उतना आसान नहीं है कि सिर्फ डिग्री और ऑर्डर लिखना है, लेकिन ये भी बहुत ही आसान है। 6.2 के अंदर हमें करना क्या है, देखो, obtain the differential equation by eliminating arbitrary constant. ये क्या चीज है, कैसा है, इसमें हम देखेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि किसी भी इक्वेशन के अंदर से आर्बिट्रेरी कांस्टेंट जो होते हैं, जैसे कि यहाँ पर देखो x cube plus y cube is equal to four a x, x और वाई वेरिएबल है बट ए कांस्टेंट है, ए बी सी ऐसे कुछ है वो कांस्टेंट है, उसको हम बोलेंगे आर्बिट्रेरी, आर्बिट्रेरी कांस्टेंट। उसको एलिमिनेट करके यानी उसको निकाल के हमें ऑब्टेन करना है, यानी प्राप्त करना है, लाना है डिफरेंशियल इक्वेशन, यानी कि इस इक्वेशन के अंदर से हमें एक डिफरेंशियल इक्वेशन निकाल के लाना है। डिफरेंशियल इक्वेशन वो होता है जिसके अंदर dy by D x वगैरह आता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस लेक्चर में हम 6.2 देखेंगे। स्टूडेंट स्टार्ट कर रहा हूँ। पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन के अंदर टेन क्वेश्चंस हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखो ये है x cube plus y cube is equal to four a x. तो फोर ये जो सिक्स पॉइंट टू है इसका बेसिक सीखने से अच्छा मैं आपको जो ऑलरेडी आपके एक्सरसाइज में एग्जांपल्स दिए हुए हैं उन एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को ही सॉल्व करके पूरा बेसिक कंसेप्ट भी बताऊंगा, सॉल्यूशन भी साथ साथ में हो जाएगा। करना क्या है यहाँ पर, हमें एक इक्वेशन दिया है x cube plus y cube is equal to four a x. ये जो इक्वेशन है इसको डिफरेंशियल इक्वेशन में कन्वर्ट करना है। कौन से इक्वेशन में? डिफरेंशियल इक्वेशन में कन्वर्ट करना है। डिफरेंशियल इक्वेशन ऑब्टेन्ड करना है या फॉर्म करना है। डिफरेंशियल इक्वेशन क्या होता है, ये जो x, y और ये है, यहाँ पर हमें कैसे भी करके dy by D x आना चाहिए, ऐसा एक इक्वेशन लाना है जिसमें dy by D x आए, यानी कि हमें डेरिवेटिव लेना पड़ेगा। तो ये जो इक्वेशन है x cube plus y cube is equal to four a x, इसको डेरिवेटिव करना पड़ेगा इस इक्वेशन का और इसको डिफरेंशिएट करना पड़ेगा मतलब। लेकिन डिफरेंशिएट कितनी बार करेंगे, एक बार कर सकते हैं कि दो बार, क्योंकि आपने डिफरेंशिएशन में पढ़ा है ना कि किसी भी फंक्शन को एक बार डिफरेंशिएट करोगे तो उसका डेरिवेटिव आता है, दूसरी बार डिफरेंशिएट किया तो सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव आता है, और तीसरी बार किया तो थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव आता है, एंथ ऑर्डर भी आता है। तो यहाँ पर अगर मुझे इसको डिफरेंशिएट करना है तो मैं कितनी बार डिफरेंशिएट कर सकता हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि दिए हुए इक्वेशन के अंदर से अगर मुझे डिफरेंशियल इक्वेशन निकालना है तो उसको मैं कितनी बार डिफरेंशिएट करने वाला हूँ, ये सबसे पहले ही आपको डिसाइड कर लेना है। तो यहाँ पर आप देखोगे लिखा हुआ है आर्बिट्रेरी कांस्टेंट, इसके अंदर x और y को छोड़ के जितने भी कांस्टेंट होंगे वो देख लो। यहाँ x cube और y cube, y is a function of x, हमेशा सीखा है आपने डिफरेंशिएशन में, ये भी x है। यहाँ पर देखो ये फोर ए, फोर ए में अगर देखा जाए तो फोर तो नंबर है, ए जो है एक आर्बिट्ररी कांस्टेंट है। ए क्या है? आर्बिट्ररी कांस्टेंट है। तो कितने कांस्टेंट है यहाँ पर, इसके अंदर कितने कांस्टेंट है? सिर्फ एक कांस्टेंट है ए। तो हम क्या करेंगे, ये जो इक्वेशन है उसको एक बार डिफरेंशिएट करेंगे। कितने बार? एक बार। सपोज यहाँ पर फोर एक्स प्लस बी होता या कुछ और होता, ए और बी दो कांस्टेंट आते, तब हम इसको क्या करते हैं, दो बार डिफरेंशिएट करते हैं। यानी कि जितने आर्बिट्ररी कांस्टेंट होंगे उतनी बार आप डिफरेंशिएट करोगे। समझ में आ रहा है? अगर एक ही आर्बिट्ररी कांस्टेंट है तो आप सिर्फ एक ही बार डिफरेंशिएट कर सकते हो, उसको बार बार नहीं कर सकते। तीन कांस्टेंट है ए बी सी, तो आप तीन बार डिफरेंशिएट कर सकते हो उसको डिफरेंशियल इक्वेशन बनाने के लिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट था, आप ध्यान में रखना। सारे क्वेश्चन में यही चीजें कॉमन होगी, कहीं पर मैं एक ही बार डिफरेंशिएट करूंगा, किसी क्वेश्चन में दो दो बार डिफरेंशिएशन लगाऊंगा, किसी क्वेश्चन में तीन तीन बार डिफरेंशिएशन करूंगा। ठीक है, कभी कभी एक बार डिफरेंशिएशन कर, डिफरेंशिएशन करने के बाद यानी डेरिवेटिव लेने के बाद हमारा आंसर नहीं आएगा, तो हमें वहां पर सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज करना पड़ेगा। ये पहला क्वेश्चन आपको सिखाता हूं तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। अभी तक मैं बेसिक बता रहा था कि कैसे करना होता है। इस इक्वेशन को ध्यान से देखो, क्या दिया है, x cube plus y cube is equal to four a x. ऐसे इक्वेशन में याद रखना y is a function of x और फोर ए, ए कांस्टेंट है फोर ए, तो मैं सबसे पहले डिफरेंशिएट ही करूंगा, differentiating with respect to x. अब ये डिफरेंशिएटिंग मुझे सिखाने की जरूरत नहीं है, पूरा चैप्टर सिखा डाला आपको। डिफरेंशिएशन, उसके बाद एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव, उसके बाद इंटीग्रेशन इनडेफिनेट वाला, फिर definite integration, application of definite integration, पांच चैप्टर सीख चुके हो डिफरेंशिएशन से रिलेटेड। अब तो आपको आना ही चाहिए, आप एक्सपर्ट हो गए होंगे, नहीं भी होगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, बेसिक डिफरेंशिएशन आता होगा तो ये कर लोगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। इसको डिफरेंशिएट करने पर आपको मिलेगा कि ये जो एक्स क्यूब है, याद रखो एक्स रेस टू एन का डेरिवेटिव क्या सिखाया था आपको मैंने, एक्स रेस टू एन का n x raise to n minus one, वो कंसेप्ट लगा। एक्स क्यूब का थ्री आगे आ गया, three x raise to three minus one यानी टू, वाई क्यूब का थ्री वाई स्क्वायर, लेकिन x with respect to x था चलेगा, ये y with respect to x कर रहे हैं तो y का अगेन डेरिवेटिव लेना पड़ेगा dy by D x, और यहाँ पर फोर ए एक्स, देखो अगर फोर एक्स होता तो फोर एक्स का डेरिवेटिव सिर्फ फोर लेते, एक्स हट जाता है। फोर ए एक्स है, एक्स के साथ क्या है फोर ए, तो फोर ए आ जाएगा, एक्स हट जाएगा। अब यहाँ पर मैंने एक बार इसका डेरिवेटिव ले लिया है, जो ये इक्वेशन था इक्वेशन नंबर वन इसको डाल के रखा है मैंने, इसका एक बार जो डेरिवेटिव मैंने ले लिया है। अब क्या करूं, अगर मैं इसको वापस से डिफरेंशिएट करूंगा ना तो ये थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स और ये you into we करूंगा और ये फोर ए जीरो हो जाएगा, तो ये ए हट जाएगा। एक्चुअल में करना क्या है, एलिमिनेट करना है आर्बिट्ररी कांस्टेंट को। हमारे क्वेश्चन में जो ए बी सी इस तरह के कांस्टेंट होंगे उसको हटा देना है। जब तक आप पूरी तरह से उसको नहीं हटाओगे तब तक आपको सॉल्यूशन नहीं मिलेगा। उसको हटाने के लिए हम डिफरेंशिएट करते हैं, लेकिन यहाँ एक ही कांस्टेंट इसलिए एक ही बार डिफरेंशिएट कर सकते हैं, लेकिन एक बार डिफरेंशिएट करने के बाद भी ये कांस्टेंट हटा नहीं, तो क्या करना, तो सब्सटीट्यूशन मेथड यूज करना। जैसे यहाँ पर फोर ए की वैल्यू ये आ चुकी है, यहाँ फर्स्ट इक्वेशन जो मैंने डाला देखो यहाँ फोर ए है, तो इसको मैं सेकेंड इक्वेशन लेता हूँ, ओके, और क्या करता हूँ, substitute, substitute Value of equation two in one, जो टू की वैल्यू है वन में सब्स्टिट्यूट किया, देयरफॉर क्या आ जाएगा, x cube plus y cube is equal to, ये क्या था फोर ए इंटू एक्स, तो एक्स यहाँ रह गया, ये जो फोर ए है, फोर ए की वैल्यू देखो ये है, क्या है वो three x square plus three y square d y by d x, ये आ गया। अब क्या करेंगे इसको इजी बनाने के लिए, देखो ये एक्स क्यूब है प्लस वाई क्यूब है, ये एक्स का मल्टीप्लाई दोनों में करो, three x square into x three x cube हो गया, प्लस ये मल्टीप्लाई हुआ तो three x y square d y by d x हो गया। सबको इस तरफ लाओ या तो इनको उस तरफ लेके जाओ, ये हो गया थ्री थ्री एक्स क्यूब, ये एक्स क्यूब यहाँ आए तो minus one x cube plus ये वाई क्यूब उस तरफ गया तो माइनस हो जाएगा क्योंकि यहाँ प्लस है, यहाँ already plus three x y square d y by d x है, तो इस तरफ क्या बचा, ये पूरे खाली हो गए सब उधर गए, जीरो बचा, तो यहाँ लिख दिया equal to zero. Finally three x cube में से एक एक्स क्यूब गया तो two x cube minus one y cube plus three x y square d y by d x is equal to zero. ये आपका आ गया डिफरेंशियल इक्वेशन। यहाँ पर देखोगे तो इस इक्वेशन के अंदर आपको एक d y by d x मिला है जो बताता है कि ये डिफरेंशियल इक्वेशन है। और सबसे बड़ी बात, ये जो कांस्टेंट था ए वो यहाँ से गायब हो गया, देखो कहीं नहीं है। जैसे ही आपने सब्स्टिट्यूशन किया ये गायब हो गया, और ये जो था ये रफ वर्क था, इसको हटा देते हैं और आपका जो है डिफरेंशियल इक्वेशन बन गया है। हमें करना क्या था, जो दिया हुआ इक्वेशन है उसको डिफरेंशिएट करके डिफरेंशियल इक्वेशन बनाना था, और फाइनली हमारा डिफरेंशियल इक्वेशन ये आ चुका है। तो ये एक तरीका है, आपको थोड़ा बहुत समझा होगा, हो सकता है आपको डिटेल में नहीं समझा, कोई प्रॉब्लम नहीं, आगे के भी क्वेश्चन में सॉल्व करके बता रहा हूँ, समझाते जाऊंगा, पूरा आ जाएगा। ओके, एक एक करके सिंपल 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 सारी चीजें आ जाएंगी। यहाँ से इसको कॉपी कर लो या स्क्रीनशॉट ले लो, अगला क्वेश्चन बताता हूँ मैं। अब देखते हैं question number two. Question number two देखोगे यहाँ पर a x square plus b y square equal to one दिया हुआ है। यहाँ पर एक्स और वाई को छोड़ के जो ए और बी है ये कांस्टेंट है, इसको हम आर्बिट्ररी कांस्टेंट बोलेंगे। एलिमिनेट करना है आर्बिट्ररी कांस्टेंट को। यहाँ पर दो दो दिया हुआ है, इसके पहले वाले क्वेश्चन में सिर्फ एक ही कांस्टेंट था स्मॉल ए, यहाँ पर दो कांस्टेंट है, एक कैपिटल ए कैपिटल बी। कितनी बार डिफरेंशिएट करोगे? दो बार डिफरेंशिएट कर सकते हो और सिंप्लीफाई करते जाना है। अगर दो बार डिफरेंशिएट करने में अगर दोनों हट गए तो ठीक है, नहीं हटे तो फिर सब्स्टिट्यूशन यूज करना। बस यही एक तरीका है जो आपको फॉलो करना है, हर एक क्वेश्चन में फॉलो करना हो जाएगा। देखो क्या करना है यहाँ पर, differentiating, differentiating with respect to x, ये ए है, एक्स स्क्वायर का टू आगे आएगा टू ए एक्स, ये बी वाई स्क्वायर का टू आया तो टू बी वाई, बट वाई का derivative with respect to x करेंगे तो d y by d x भी आता है, इज इक्वल टू वन का कॉन्स्टेंट है, डेरिवेटिव जीरो आ गया। एक बार डेरिवेटिव ले लिया हमने, लेकिन अभी भी ए और बी दोनों बरकरार है, कोई प्रॉब्लम नहीं।
यहाँ पर थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर देते, दोनों में टू है, टू से डिवाइड कर दो, dividing both side by two, तो चलो टू हट गया, यहाँ से क्या हुआ टू हट गया, थोड़ा सा और आसान हो गया, सिंप्लीफाई किया। जब जब इस तरह से कोई कॉमन चीज मिलेगी उसको डिवाइड करके हमारे इक्वेशन को सिंप्लीफाई कर लेना। अब ये डिफरेंशियल इक्वेशन आ चुका है, करना क्या है, ऑब्टेन द डिफरेंशियल इक्वेशन। तो ऑब्टेन मतलब आ चुका है, लेकिन क्वेश्चन में बोला है एलिमिनेटिंग आर्बिट्रेरी कांस्टेंट, इसमें कांस्टेंट नहीं दिखना चाहिए ए और बी, ठीक है। तो हम तब तक करेंगे जब तक ए और बी दोनों गायब ना हो जाए। कैसे गायब किया जाए, यहाँ पर ए और बी दो कांस्टेंट थे, मैंने एक बार डेरिवेटिव लिया था, अब वापस से डेरिवेटिव लो, differentiating with respect to x, यहाँ लिख सकते हो again differentiating with respect to x, a x का डेरिवेटिव देखो एक्स के साथ अगर कुछ है तो उसका डेरिवेटिव वही आता है, प्लस बी, यहाँ पर देखो कि बी कांस्टेंट है और ये y into d y by d x है, u into v rule apply करो। यहाँ पर आप मैं डेरिवेटिव नहीं सिखाने वाला हूँ बिकॉज मैं डेरिवेटिव सिखा चुका हूँ। मैं u into v, v rule apply करता हूँ, ये हो जाएगा y then derivative of this, तो डेरिवेटिव का डेरिवेटिव यानी second derivative, okay second order, फिर plus d y by d x, फिर डेरिवेटिव ऑफ, देखो d y by d x into derivative of y यानी d y by d x, ये आया। ये मैंने u इंटू we का डेरिवेटिव किया, u ऐसे ही फिर इसका डेरिवेटिव, फिर प्लस ये जो v है ऐसे ही फिर पहले वाले का डेरिवेटिव इज इक्वल टू जीरो, ये हो गया। अभी भी a और b नहीं हटे, a और b बरकरार है, कोई प्रॉब्लम नहीं, सब्सटीट्यूशन यूज करेंगे। क्या करो, a ये सारा जो टर्म यहाँ पर देखो, ये क्वेश्चन में यहाँ पर देखो इसको इक्वेशन नंबर वन रखते हैं। यहाँ पर अगर ए एक्स प्लस बी है, ओके, तो यहाँ पर अगर मैं इसको सब्सटीट्यूट कर दूँ तो काम हो जाएगा। एक काम करो यहाँ पर या यहाँ भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। चलो देखते हैं, ये प्लस पूरा टर्म उस साइड लेके जाते हैं तो माइनस बी और ये है y d two y by d x square plus, ये देखो d y by d x है ना दो बार है तो d y by d x the whole square, okay, ये मल्टीप्लाई होके होल स्क्वायर हो गया, इज ये सारा प्लस वाला टर्म वहां चला गया, इक्वल के बाद जीरो हट के ये आ गया। अब ये आपको क्या मिला, ए का वैल्यू मिल गया, this is value for a. तो इक्वेशन नंबर टू डाल दो इसको, ये इक्वेशन नंबर वन था समझो, इस इक्वेशन नंबर वन के अंदर जो ए था ए की जगह सब्सटीट्यूट कर दो ये, तो क्या आ जाएगा देखो यहाँ पर मैं सब्सटीट्यूट करता हूँ, सबसे पहले ए था, ए की जगह पर ये लिखता हूँ माइनस बी, फिर y into d two y by d x square, d two y by d x square plus d y by d x the whole square, ये आ गया, ये एक ही जगह फिर x है, फिर plus b y d y by d x is equal to zero. तो मैंने वन के अंदर सब्सटीट्यूट किया, यहाँ पर लिख सकते हो substitute Value of equation one equation two into one, इस तरह से आप करोगे तो क्या आ जाएगा। देखो आप सिंप्लीफाई करो, ये हो जाएगा minus b into y minus b y d two, अच्छा ये एक्स भी आ जाएगा। देखो यहाँ पर एक मिनट, हाँ यहाँ से देखो इस पूरे ब्रैकेट के अंदर आगे से माइनस बी है और पीछे से एक्स है, दोनों मल्टीप्लाई होगा तो माइनस बी एक्स वाई और ये हो गया d two y by d x square, फिर माइनस बी माइनस बी और ये एक्स और ये d y by d x the whole square, फिर ये plus b y d y by d x is equal to zero. अब यहाँ पर देखोगे मुझे बी अभी भी दिख रहा है, ए को तो मैंने सब्सटीट्यूट करके रिप्लेस कर दिया, बी अभी भी दिख रहा है। तो यहाँ से अगर मैं सब में से देखो सब में बी है, सब में से बी कॉमन लेता हूँ और बी वहां जाके डिवाइड होगा तो जीरो अपॉन बी जीरो हो गया। या तो मैं ऐसे करूंगा dividing both side by b, b से डिवाइड करते हैं तो क्या हो गया, ये हो जाएगा बी से डिवाइड किए तो minus x y d two y upon d x square, b से डिवाइड किए तो माइनस बी हट गया, बी से डिवाइड किए बी हट जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, x d y by d x the whole square और ये प्लस है, बी से डिवाइड किए तो ये हट गया d y by d x is equal to zero. अब यहाँ पर देखो माइनस आ रहा है ना, माइनस, तो हम ना माइनस बी से डिवाइड करते, जैसे बी से डिवाइड किया था ना तो समझो कि माइनस बी से डिवाइड किया, नहीं समझ में आ रहा है तो समझो कि और एक स्टेप करते हैं, डिवाइडिंग या मल्टीप्लाई थ्रू आउट बाय माइनस, तो ये सब माइनस माइनस से प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा। या तो पिछले स्टेप में ही समझो कि dividing throughout by minus b, यहाँ पर divide both side by minus b ऐसे लिख सकते हो। तो माइनस बी से डिवाइड करोगे तो बी के साथ माइनस बी हट जाएगा, माइनस हटेगा तो प्लस आ गया, यहाँ माइनस बी से डिवाइड किया तो प्लस था तो एक माइनस आ गया, तो क्या हो गया, एक स्टेप कम हो गया, समझ में आ रहा है। तो एक बार बी से डिवाइड करके फिर माइनस से डिवाइड करने से अच्छा माइनस बी से डिवाइड कर देना। तो ये आपका डिफरेंशियल इक्वेशन आ गया। देखो d two y by d x square, ये डेरिवेटिव आया, ये d y by d x है, ये d y by d x है, ये स्क्वायर में है, ये अकेला है, तो ये डिफरेंशियल इक्वेशन है। यहाँ पर कहीं ए और बी दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, तो हो गया, बस इतना ही करना है। चलो इसको कॉपी करो। आओ अब चलो आगे का क्वेश्चन देखते हैं, थर्ड वाला जो काफी इंटरेस्टिंग है, और ऐसे जब भी क्वेश्चन आएंगे तो आपको बहुत मजा आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पर देखोगे कॉस और साइन दिया हुआ है, कभी-कभी एक्सपोनेंशियल होता है, okay, e raise to x वाला, तो ऐसे क्वेश्चन बहुत ही आसान होते हैं। तो सबसे पहला ट्रिक क्या था आपको जो मैंने बताया कि एलिमिनेट करना आर्बिट्रेरी कांस्टेंट। कितने कांस्टेंट है देखो यहाँ पर देखोगे तो ए और बी, यहाँ पर देखो दो कांस्टेंट यहाँ पर दिख रहे हैं आपको, एक ये ए है और एक बी है, इन दोनों को एलिमिनेट करना है। दो कांस्टेंट है, कितने बार डिफरेंशिएट करोगे, दो बार करोगे। तो सबसे पहले डिफरेंशिएट करना चालू ही कर दो, differentiating with respect to x, तो y का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, dy by D x. फिर ये देखो a है, a, cos log x. अब देखो कॉस का डेरिवेटिव क्या होता है, कॉस का माइनस साइन एक्स, याद आ रहा है, तो एक माइनस आ जाएगा, पहले दे दिया, और साइन और एक्स के बदले लॉग एक्स है तो लॉग एक्स। अब ये जो साइन के बाद लॉग एक्स है, लॉग एक्स का वापस डेरिवेटिव, लॉग एक्स का अगेन डेरिवेटिव तो वन अपॉन एक्स आता है, याद है ना, चेन रूल, कॉस का साइन हुआ और एक्स के बदले जो है उसका वापस डेरिवेटिव निकाल के मल्टीप्लाई करना, फिर प्लस बी, जैसा भी साइन है तो साइन एक्स समझो, साइन एक्स का derivative cos x, but x के बदले तो लॉग एक्स था, तो लॉग एक्स को एज इट इज लिखो और फिर इस लॉग एक्स का वापस डेरिवेटिव लेके मल्टीप्लाई करो, लॉग एक्स का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स। अब यहाँ से क्या करना, देखो यहाँ पर ये हो गया है dy by d x, okay, यहाँ से देखो अपॉन एक्स अपॉन एक्स, दोनों का अपॉन एक्स लेते हो तो ये हो जाएगा minus a sine log x plus b cos log x, okay, ये इस तरह से हुआ एक साथ, और दोनों का जो अपॉन एक्स है वो कॉमन लेके यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दो, ये यहाँ पर आ गया, नहीं समझ में आया? तो ये दोनों का अपॉन एक्स हटाने के लिए हम क्या करते हैं, multiplying both side by x, दोनों साइड को एक्स से मल्टीप्लाई किया, यहाँ पर एक्स से मल्टीप्लाई किया तो एक्स आ गया, यहाँ एक्स से मल्टीप्लाई किया एक्स एक्स कैंसिल हो गया, यहाँ एक्स से मल्टीप्लाई किया एक्स एक्स कैंसिल हो गया। क्यों किया? क्योंकि ये अपॉन एक्स था ना, उसको हटाना है। लेकिन अब बोलोगे सर एक्चुअल में तो ए और बी को हटाना है, आप एक्स को क्यों हटा रहे हो? तो ए और बी को हटाने के लिए ही मैं थोड़ा सिंप्लीफाई कर रहा हूँ। अब देखो फिर से डिफ्रेंशिएट करो, क्यों दो बार कर सकते हैं ना, ए और बी दो कांस्टेंट है, दो बार डेरिवेटिव लो, तो again differentiating, again differentiating with respect to x, तो क्या आएगा, ये देखो ये हो गया u into v, x into d y by d x, तो x फिर डेरिवेटिव ऑफ दिस, इसका डेरिवेटिव, डेरिवेटिव का डेरिवेटिव सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव क्या है ये d two y by d x square है, ओके, फिर plus d y by d x, u into v rule apply किया, डेरिवेटिव ऑफ एक्स क्या होता है वन, तो वन से मल्टीप्लाई किया, कोई प्रॉब्लम नहीं। फिर यहाँ पर माइनस ए, साइन का डेरिवेटिव कॉस, एक्स के बदले लॉग एक्स ऐसे रखो, लॉग एक्स का अगेन डेरिवेटिव तो वन अपॉन एक्स, समझ में आया। फिर बी कॉस एक्स का डेरिवेटिव, कॉस का माइनस साइन, तो ये माइनस ये प्लस को माइनस कर दिया, माइनस साइन और लॉग एक्स, एक्स के बदले लॉग एक्स से साइन एक्स होना चाहिए, लॉग एक्स से लॉग एक्स का again derivative one upon x, okay. अब जैसे यहाँ पर किया था ना अपॉन एक्स था, तो यहाँ भी करो, दोनों साइड को एक्स से मल्टीप्लाई करो, किससे मल्टीप्लाई करोगे, एक्स से, ओके, तो ये दोनों एक्स कट जाएगा, यहाँ पर एक्स आ जाएगा, ये हो जाएगा x square, x into x, x square d two y by d x square, फिर plus x d y by d x is equal to, ये एक्स कट जाएगा, ये भी एक्स हट जाएगा, सबको एक्स से मल्टीप्लाई किया। अब यहाँ पर दोनों से माइनस कॉमन लो, क्या बचता है देखो, a cos of log x, minus common गया तो बी प्लस बी, हाँ माइनस कॉमन गया तो plus b sine of log x, और ये वन अपॉन एक्स कहाँ गया, जब एक्स से मल्टीप्लाई किया तो एक्स एक्स कैंसिल। अब अगला स्टेप देखो, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप, ये है x square D two y by d x square है, okay, then plus x d y by d x plus x d y by d x, ये आ गया। देन यहाँ पर देखो ये इक्वल के बाद माइनस है। अब समझने की कोशिश करो, ये वाला जो पोर्शन है इसको ध्यान से देखो, जिसको मैंने रेड अंडरलाइन किया है, a cos log x plus b sine log x. Question देखो, a cos log x plus b sine log x, देखा क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन है वो जैसा क्वेश्चन है इसकी वैल्यू क्या थी, y, y की वैल्यू ये थी, और यही चीज यहाँ पर रिपीट हो गया। देखा, a cos log x plus b sine log x minus के बाद वही चीज की वैल्यू क्या है, y। तो सपोज ये इक्वेशन नंबर वन है, so from one I can say from one ये जो था यहाँ पर माइनस के बाद ये पूरा जो है ये पूरा that is y, so y। समझ में आया? यही एक मजेदार बात थी यहाँ पर। जब भी इस तरह से कॉस और साइन होगा या एक्सपोनेंशियल होगा तो उसको जब दो बार डिफरेंशिएट करोगे तो कॉस का डेरिवेटिव साइन हो जाएगा और साइन का वापस डेरिवेटिव कॉस हो जाएगा, तो जो क्वेश्चन था वही रिपीट हो जाएगा। तो जो क्वेश्चन था उसकी वैल्यू से रिप्लेस कर सकते हैं। बहुत ही मजेदार इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। इतना बड़ा सोल्यूशन आ रहा था, डर लग रहा था, बाप रे ये तो बहुत बड़ा हो गया। आखिर में ये पूरा हटके इसकी वैल्यू y दी थी, सबको हटा के मैंने y लिख दिया, कितना सिंपल हो गया। और ये तो इसमें जो a और b कांस्टेंट थे वो भी हट गए, वही करना था ना, एलिमिनेट आर्बिट्रेरी कांस्टेंट, हट गया, एलिमिनेट हो गया, रिप्लेसमेंट कर दिया मैंने। तो ये आया x square d two y by d x square plus x d y by d x, और ये जो माइनस वाई उस तरफ है इस तरफ लाओ, plus y is equal to वहाँ कुछ नहीं बचा जीरो। कोई भी डिफरेंशियल इक्वेशन के लिए इक्वल के उस साइड जीरो रखो, बाकी सबको एक साइड रखो। तो फाइनली आपको ये क्या मिल गया, ये मिल गया डिफरेंशियल इक्वेशन। ओके, करना क्या था, ऑब्टेन द डिफरेंशियल इक्वेशन, आ गया ना, और क्या चाहिए। चलो इसको कॉपी करो, अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर फोर है, यहाँ पर देखोगे क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, देखो y square equal to x plus c cube. बताओ कितने कांस्टेंट है, y कांस्टेंट है नहीं, x भी नहीं, एक ही कांस्टेंट है c। कितने बार डेरिवेटिव लोगे, एक बार, क्योंकि एक ही कांस्टेंट है c, ठीक है। तो अब कैसे किया जाए, यहाँ पर ये तो y स्क्वायर और x प्लस सी क्यूब है, डिफरेंशिएट कर डालो, differentiating with respect to x, कर दिया डिफरेंशिएट। अब क्या होगा, y स्क्वायर का डेरिवेटिव टू वाई, वाई का टू आगे आ गया, two y d y by d x, ये आ गया। जब भी y होता तो y का अगेन डेरिवेटिव लेने का, हाँ। फिर x प्लस सी, ये देखो x के साथ ये कांस्टेंट है तो ये x रेज टू एन जैसा ट्रीट करो, तो ये थ्री आगे आ गया, थ्री एक्स प्लस सी और थ्री में से वन माइनस हुआ तो टू, डिफरेंशिएट हो गया। सपोज ये इक्वेशन वन है, ये इक्वेशन टू है, कुछ सब्सटीट्यूशन कर सकते हैं क्या, देखो एक ही बार डिफरेंशिएट करना था, वापस तो डेरिवेटिव लोगे नहीं, एक ही बार डिफरेंशिएट किया। अब क्या करना है, क्या कुछ सब्सटीट्यूट कर सकते हैं, ये सब स्क्वायर है क्यूब है, कुछ नहीं कर सकते। तो यहाँ पर एक ट्रिक लगाना पड़ेगा, क्या, इसको सिंप्लीफाई करके सबसे पहले मुझे c की वैल्यू निकालनी चाहिए, क्योंकि मुझे c को एलिमिनेट करना ना, कांस्टेंट को निकाल देना है। तो जिसको निकालना है पहले उसकी वैल्यू अगर आ जाए अगर तो बहुत ईजी होगा। तो क्या करूं मैं, वन और टू के साथ आप कुछ भी कर सकते हो, सब्सटीट्यूशन कर सकते हो, मल्टीप्लाई कर सकते हो, डिवाइड कर सकते हो, ऐसा कुछ भी करो कि ये जो सी हटना चाहिए या उसकी वैल्यू आ जाए। तो चलो मैं इक्वेशन वन को टू से डिवाइड करता हूँ, divide equation one by two easily आने के लिए। ओके, तो क्या हो जाएगा देखो, वाई स्क्वायर को डिवाइड कर दिया, ये टू वाई, बहुत ही मजेदार है, देखो इंटरेस्टिंग है, एकदम मजा आएगा अभी फटाफट। यहाँ पर क्या है देखो, x plus c the whole cube, उसको डिवाइड किया इससे three x plus c the whole square से, कट क्या होगा देखो, एक वाई से एक वाई कट हो गया, x plus c the whole square से x plus c the whole square cut होगा, थ्री है तो वन आ गया, टू से टू कट हो गया, वन आ गया। सो एक्चुअल में क्या बचा, यहाँ ऊपर बचा वाई, नीचे बचा two d y by d x is equal to, यहाँ पर बच गया x plus c upon three. अब आगे क्या करोगे देखो, यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, जैसे कि देखो ये three into y three y, ये एक्स प्लस सी है समझो, एक्स प्लस सी रह गया अकेले, एक्स प्लस सी, ये थ्री यहाँ पर आया तो three y, three y upon, देखो ये थ्री यहाँ लिया, three y upon two d y by d x, two into d y by d x, ये आ गया। मैंने क्या किया, इस सी की वैल्यू को निकालने के लिए एक्स प्लस सी को अलग ही रखा। अब यहाँ से सी निकालता हूँ, सी कैसे आएगा, ये एक्स इस तरफ आया तो क्या हो जाएगा, एक्स इस तरफ आया तो माइनस एक्स, फिर प्लस ये जो था ना ये three y upon two times d y by d x, तो ये आपको सी की वैल्यू मिल गई, इक्वेशन नंबर थ्री। अब इसका फायदा क्या है, इसको तो हटाना था ना, इसको तो हटाना था, आर्बिट्री कांस्टेंट को एलिमिनेट करना था, उसकी वैल्यू इसलिए लाया कि अब इसको सब्सटीट्यूट कर देते ना वन या तो टू में, कौन सा इजी लग रहा है, वन लग रहा है इजी, तो इस वन में सी था, सी की जगह ये रख दो तो हट जाएगा ना c. Okay, substitute value of c या तो value of three in equation one. चलो क्या था, वाई स्क्वायर था, ये वन देखो यहाँ पर y square is equal to x plus, okay यहाँ पर सी, अब सी की वैल्यू क्या है देखो ये माइनस एक्स, एक मिनट हाँ एक मिनट, यहाँ पर क्या है देखो एक्स प्लस एक्स प्लस, फिर ये क्या है देखो सी की वैल्यू, यहाँ सी है, सी की वैल्यू क्या है यहाँ पर, सी की वैल्यू माइनस एक्स, फिर plus three y upon two times d y by d x, ये है। ओके तो रिप्लेस हो गया। अच्छा कुछ स्क्वायर वगैरह है क्या यहाँ पर देखो एक्स प्लस सी का क्यूब है, तो ये एक्स और ये प्लस सी, ये पूरे को मैं रेड से रखता हूँ। देखो ये जो सी की वैल्यू थी ये रेड कॉलम में मैंने रखा समझने के लिए, आप ब्लैक कर सकते हो, आपका जो पेन कलर है वही करो। तो x plus c the whole cube है, तो यहाँ पर द होल क्यूब है, यहाँ पर वाई स्क्वायर है। कुछ फायदा हो रहा है क्या, देखो मैं बताता हूँ। ये वाई स्क्वायर है, ये एक्स और माइनस एक्स जीरो हो जाएगा, तो फाइनली क्या बचेगा three y upon two times d y by d x, और यहाँ बच गया क्यूब। अब करो y square is equal to three three cube twenty seven y cube upon two cube eight, और ये क्या है d y by d x the cube है ना, टू का क्यूब एट और इसका सबका क्यूब हो जाएगा। अब अगले स्टेप में देखो क्या करना है। अब देखो ये वाई स्क्वायर है, <clears throat> इसको ना क्रॉस मल्टीप्लाई करो, ये चीज़ों को यहाँ पर लेके आओ, यहाँ पर कुछ कट हो रहा है क्या, नहीं, ये सब चीज़ें यहाँ लाओ, ये eight into d y upon d x the whole cube इधर आ गया, eight d y by d x the whole cube यहाँ पर आ गया, ओके। और यहाँ पर क्या है, वाई स्क्वायर ऑलरेडी है, इस वाई स्क्वायर को यहाँ ले जाते हैं, twenty seven y cube upon y square, twenty seven y cube upon y square cancel हो जाएगा ना, इसलिए इस वाई स्क्वायर को यहाँ लाए, इसको पूरा यहाँ लाए। तो अब ये देखो वाई स्क्वायर से ये स्क्वायर कैंसिल होकर एक वाई रह जाएगा, so eight d y by d x the whole cube, और ये ट्वेंटी सेवन वाई इस तरफ लाओ तो minus twenty seven y is equal to zero आ गया, जो डिजायर्ड इक्वेशन था। अब आपको कैसे पता चलेगा कि यही लाना था, बस आपको ये देखना है कि जो यहाँ क्वेश्चन में कांस्टेंट था सी वो नहीं आना चाहिए, d y by d x या d two y by d x एक differential equation के लिए डेरिवेटिव आना चाहिए, बस ये हो गया। काफ़ी देखो रिप्लेसमेंट करना पड़ा, डिवाइड करना पड़ा, लेकिन फाइनली आपको कैसे भी करके आंसर लाना है, ऐसा आंसर जिसमें कांस्टेंट नहीं हो और डेरिवेटिव आना चाहिए, ठीक है। यहाँ से कॉपी करो, चलिए हो चुका है। अब देख लेते हैं पांचवा क्वेश्चन क्या दिया है। देखो पांचवा question, y is equal to a e raise to five x plus b into e raise to minus five x. अभी मैंने आपको थर्ड क्वेश्चन बताया था साइन और कॉस वाला, बिल्कुल उससे मिलता जुलता ही ये पांचवा क्वेश्चन है। इसमें क्या करोगे पता है, वैसे ही करो, याद आ रहा है एक बार जब साइन का कॉस आया था, फिर कॉस का वापस साइन आया, फिर क्वेश्चन आ गया था, क्वेश्चन में इसकी वैल्यू y थी तो y लास्ट में रिप्लेस कर दिया था। थर्ड क्वेश्चन याद करो कैसा था, बिल्कुल उसी तरह से करेंगे, वहां ट्रिगो था, यहाँ एक्सपोनेंशियल है। बहुत ही आसान क्वेश्चन। कितने कांस्टेंट यहाँ पर देख लो, दो कांस्टेंट दिख रहे हैं ए और बी, यहाँ पर ए पहला कांस्टेंट, बी दूसरा कांस्टेंट है और ये एक्सपोनेंशियल है। दो बार डिफरेंशिएट करोगे, <clears throat> यहाँ लिख दो differentiating with respect to x, तो क्या हो जाएगा, y का डेरिवेटिव हो गया dy by d x, a constant है तो a का डेरिवेटिव जीरो होना चाहिए, बट जब वो अकेला होता है ना कांस्टेंट तब उसका डेरिवेटिव जीरो होता है, जब किसी के साथ हो फंक्शन के तो उसको वैसे ही रखते हैं, a को a रखेंगे। E रेज टू एक्स का डेरिवेटिव क्या सीखा था, e रेज टू एक्स का derivative e raise to x ही होता है, बट x की जगह और कुछ आया तो उसका अगेन डेरिवेटिव निकाल के मल्टीप्लाई करना। E raise to five x का derivative e raise to five x आएगा, ये जो फाइव एक्स है उसका अगेन डेरिवेटिव निकालोगे, फाइव एक्स का वापस से डेरिवेटिव तो फाइव आएगा, उस फाइव से यहाँ मल्टीप्लाई करना है, तो चलो फाइव से मल्टीप्लाई मैं आगे कर देता हूँ यहाँ पर, प्लस ये b है, b ऐसे ही रहेगा, फिर ये जो e raise to minus five x है इसका डेरिवेटिव क्या आएगा, वही रहेगा e raise to minus five x. फिर ये जो माइनस फाइव एक्स है इसका अगेन डेरिवेटिव करोगे तो माइनस फाइव आएगा, तो माइनस फाइव से यहाँ मल्टीप्लाई, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ minus five. Okay, so finally यहाँ से दोनों से फाइव कॉमन ले सकते हो, d y by d x is equal to five common ले लिया, तो ये क्या बच गया a या तो चलो कॉमन नहीं लेते, अगले स्टेप में करेंगे। यहाँ पर इसको मिटा देते, रुको, कॉमन नहीं लेते, जैसे वैसे रखो। Five a e raise to five x plus minus minus five b e raise to minus five x. अब क्या करो, ए और बी दो कांस्टेंट है, दो बार डेरिवेटिव लेना, तो अगेन डिफरेंशिएटिंग कर दो। बहुत ही आसान क्वेश्चन, मजेदार। Okay, again differentiating with respect to, मैं डिफरेंशिएटिंग शॉर्ट में लिखता हूँ, पूरा लिखना चाहिए आपको। तो d d y by d x का डेरिवेटिव हो जाएगा d two y by d x square, five a दोनों कांस्टेंट है, e raise to five x का derivative e raise to five x, five x का अगेन डेरिवेटिव फाइव से मल्टीप्लाई किया, माइनस फाइव बी का डेरिवेटिव फाइव बी ऐसे रहेगा, e raise to minus five x का derivative e raise to minus five x, minus five x का अगेन डेरिवेटिव माइनस फाइव आया। तो फाइनली आपको क्या मिला, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, और यहाँ भी फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। चलो करते हैं, twenty five a e raise to five x minus minus plus five five ज़ा twenty five b e raise to minus five x. आगे देखो, आगे क्या करोगे, ये है d two y upon d x square is equal to ये ट्वेंटी फाइव दोनों का कॉमन, ट्वेंटी फाइव कॉमन, यहाँ क्या बचा a e raise to five x, a e raise to five x plus b e raise to minus five x. यहाँ से देखो दोनों का ट्वेंटी फाइव कॉमन लिया, ये बच गया। अब वो मजेदार घड़ी आ गई है रिप्लेसमेंट वाली। तो देखो यहाँ पर है d two y upon d x square is equal to twenty five. इसको ध्यान से देखो, a e raise to five x plus b e raise to minus five x. अब इसको ध्यान से देखो, दोनों को देखने पर क्या पता चलता है कि ये जो ये जो टर्म है वो सेम इसको सेम है और इसकी वैल्यू y है। इक्वेशन वन रखो यहाँ पर और इसकी जगह पर y लिख दिया, कहाँ से आया, फ्रॉम वन। ये जो वन में इसका जो वैल्यू था y था, ये जो था ये सेम सेम आ गया, इसकी वैल्यू y थी उसको हटा के y कर दिया। और अब finally d two y by d x square equal के बाद जीरो आना चाहिए हमेशा, तो ट्वेंटी फाइव वाई को इस तरफ लाए तो माइनस ट्वेंटी फाइव वाई। और यहाँ पर अब कोई कांस्टेंट ए या बी नहीं दिखाई दे रहा है, d y by d x दिख रहा है, हो गया डिफरेंशियल इक्वेशन। करना क्या था, ऑब्टेन द differential equation. ये जो दिया हुआ इक्वेशन था इसमें ए और बी दो कांस्टेंट थे, उनको हटा के हमें डिफरेंशियल इक्वेशन लाना था, हमने ला दिया है, कांस्टेंट भी हट गए हैं। तो इस तरह से इसे करना था। सबसे पहले इसको स्क्रीनशॉट ले लो या तो कॉपी कर लो।
सो स्टूडेंट्स देखा आपने कितना आसान है किसी भी इक्वेशन से अगर कोई कांस्टेंट है आर्बिट्री ए बी सी तो उसको हटा के यानी एलिमिनेट करके एक डिफरेंशियल इक्वेशन फॉर्म करना। सिर्फ प्रैक्टिस की जरूरत है, क्योंकि क्वेश्चंस के टाइप अलग अलग आएंगे तो कहीं कहीं अलग अलग करना पड़ता है। जैसे ये थर्ड और फिफ्थ क्वेश्चन था, यहाँ पर हम लोग दो बार डेरिवेटिव लेते हैं तो फाइनली जो टर्म है वो क्वेश्चन में जो y की वैल्यू दी है वो आ जाता है ट्रिगो या एक्सपोनेंशियल में। जो फोर्थ क्वेश्चन था वहाँ हमें दो इक्वेशन को डिवाइड करना पड़ा। फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन था वहां पर हमने
डिफ्रेंशिएट एक बार ही करना था क्योंकि एक कांस्टेंट था, बट डिफ्रेंशिएट करने के बाद जो कांस्टेंट ए और बी था वो हट नहीं रहा था, तो हमने सब्सटीट्यूशन मेथड यूज किया। तो आपको कुछ भी करना है, ए बी सी जो कांस्टेंट हो गए उसको हटा देना है और फाइनली differential equation लाना है। कहीं से भी किसी को भी रिप्लेस कर सकते हो, सब्सटीट्यूट कर सकते हो, बट इस क्वेश्चन का इसी के अंदर, हाँ, ऐसा नहीं कि दूसरे क्वेश्चन का पहले में कर रहे हो, ठीक है। उम्मीद करूंगा आपको सब समझ में आ रहा है। एक्चुअल में ये जो पहला मेन क्वेश्चन है इसके अंदर टेन सब क्वेश्चन है जिसमें से हमने फाइव कर लिए हैं आज, और अभी जो है इसके अंदर फाइव और है, टोटल टेन सब क्वेश्चन है, ओके। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू से सेवन वर्डिंग वाले क्वेश्चन है, यहाँ पर देखोगे तो करेंगे, टेंशन मत लो, धीरे धीरे पूरा करने वाला हूं मैं। और सबसे बड़ी बात, ट्वेल्थ का सिलेबस पूरा होने आया, आपके लिए फ़ायदा हुआ, जो पीछे है कोई प्रॉब्लम नहीं, धीरे धीरे आ जाएंगे। आप मेरे साथ चल रहे हो, बहुत अच्छी बात है, खुशी की बात है। आपका सिर्फ लाइन एंड प्लेन बचा है, वो भी हो जाएगा। तो क्या नहीं आप चाहते कि आपके जो जूनियर्स है इलेवेंथ और टेंथ वाले या कॉमर्स वाले, मैंने कॉमर्स के लेक्चर भी स्टार्ट कर दिए हैं, ठीक है, क्या नहीं चाहते आप उनका भी फ़ायदा हो? तो क्यों ना इस चैनल से जिससे आप सीख रहे हो उस चैनल को एक बड़े लेवल पर लेके जाया जाए, क्यों ना सभी तक इस चैनल को पहुंचाया जाए। मैं आपके टेलीग्राम ग्रुप में बार-बार लिंक शेयर कर रहा हूं, उसको अपने जो कॉलेज के फ्रेंड्स हैं, जो दोस्त हैं और जितने भी आपके एजुकेशनल ग्रुप्स हैं वहाँ फॉरवर्ड करो, ताकि वहाँ से शेयर होके वो नीडी स्टूडेंट्स तक पहुँचे, ठीक है। टेंथ और इलेवेंथ के बच्चों को बोलोगे ना, ओके। चलो बाय एवरीवन। तुम्हारा तो मैंने पूरा किया ही है, मैं आगे तुम्हारे लिए एमसीक्यू सब लूँगा, सी टी जेई के जो क्वेश्चंस होते हैं लूँगा, मिसलेनियस सब कराने वाला हूँ, सब करूँगा यार, तुम भरोसा तो करो, पूरा चैप्टर तो कर ही दिया है, समझ रहे हो ना। चलो बाय, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।